Welcome to my channel, I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपके लिए GS दृष्टि की आर्थिक एवं सामाजिक विकास के नेक्स्ट पार्ट लेकर आई हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। देखिए, अभी तक हम लोगों ने देखा है भाग ए। क्या देखा है? भाग ए, जो कि भाग ए पूरा कंप्लीट हो गया है। इसमें क्या है? आर्थिक विकास, ठीक है। इसमें क्या है? स्टैटिक पोर्शन है। अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देखकर जाएं, आपको इससे निश्चय लाभ होगा और ये एग्जाम में ये पूछता भी है, ठीक है। इसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा है, एक बार मैं आपको बता दे रही हूँ। देखिए, अर्थव्यवस्था सामान्य परिचय, राष्ट्रीय आय के बारे में, सतत विकास क्या है, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र जिसमें प्राथमिक क्षेत्र के बारे में, द्वितीयक क्षेत्र के बारे में और तृतीयक क्षेत्र के बारे में हम लोगों ने जाना है। और क्या है? राजकोषीय नीति एवं राजस्व और निवेश नियोजन क्या है, नियोजन, मुद्रा एवं बैंकिंग, इस सब के बारे में हम लोगों ने देख लिया। आज मैं स्टार्ट करूंगी भाग बी। देखिए, भाग बी में हमारे क्या क्या है? सामाजिक विकास। क्या है? सामाजिक विकास, ठीक है, सामाजिक विकास, जिसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे? मानव विकास, रोजगार, बेरोजगारी तथा कल्याणकारी योजनाएं और फिर गरीबी, ठीक है। आज मैं आपको यहीं से स्टार्ट करूंगी, ठीक है। देखिए, इसके, इस बुक की खास बात यह है कि इसमें, आ, इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है। मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, आप इस बुक को, एकदम पतली सी बुक हो रही है, देख रहे हैं आप, इसमें 72 पेजेस हैं। आप इसको रिवीजन के तौर पर इसको बुक आप ले लीजिए, रख लीजिएगा। आप खुद जब पढ़ेंगे ना तो आपको खुद लगेगा कि ये बहुत ही मेरे लिए हेल्पफुल रहेगी, आपके एग्जाम के लिए मेरे हेल्पफुल होगी, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक कोटेशन से, ठीक है। देखिए क्या है कोटेशन। देखिए, देखिए अगर आप, मैं आपको ऐसा बता रही हूँ, देखिए अगर आप कोई भी चीज़ है, आपने अगर ये ठान लिया है कि मैं ये, मुझे ये बनना है या मुझे यहाँ पे पहुँचना है कल को, ठीक है, अगर आपने ये सोच लिया है तो आप कल को आप ज़रूर वहाँ पहुँचेंगे, चाहे आपको यहाँ तक पहुँचने में कितनी ही मुसीबतों का सामना करना, अ, करना पड़ा हो, ठीक है, लेकिन एक ना एक दिन आप ज़रूर यहाँ पे आप पहुँचेंगे जो आप चाह रहे हैं। लेकिन वहीं आप जब देखेंगे कि आप अपने मन से, मतलब क्या है, आपने अपने आप से डिमोटिवेट हो गए या आपका मन किया नहीं अब मैं नहीं पहुँच पाऊँगा, तो आप कभी नहीं पहुँच सकते, चाहे आपके लिए कितने भी लोग आ जाएं, आपके आगे पीछे कुछ भी आ जाए। तो मैंने क्या बोला कि जब तक आप खुद नहीं चाहेंगे कि मुझे इस मुकाम तक पहुंचना है, ये एग्जाम मुझे निकालना है या मुझे ये लाइफ जीनी है, तब तक कोई भी आपको वहाँ पे पहुँचा नहीं सकता। मीन्स जब तक आप खुद एफर्ट नहीं लगाएंगे, अगर आप हार जाएंगे कि ये मुझसे नहीं होगा, आप गिव अप कर देंगे, तो फिर वो कभी नहीं होगा। कहते नहीं है कि सब कोई आपको तोड़ सकता है, लेकिन कौन है, कौन आपको संभालता है? आपको खुद ही, आपको अपने आप ही संभालना पड़ता है।
आप वो अपने आप को संभालते हो। जिस दिन आप ये करना सीख गए कि कोई भी सिचुएशन आए, अपने आप को आपने हैंडल कर लिया, अपने आप को आपने हैंडल करना सीख लिए, तो चाहे जितनी भी मुसीबत हो, चाहे कुछ भी हो, कोई भी सिचुएशन हो, चाहे एग्जाम में भी कोई भी ऐसे क्वेश्चन से भी आपसे रिलेटेड है, तो आपसे ज़रूर वो सॉल्व हो जाएगा, ज़रूर लग जाएगा। अगर खुद पे कॉन्फिडेंट है, मीन्स आप खुद पे कॉन्फिडेंट रहिए, खुद पे कॉन्फिडेंट रहिए कि मैं ये कर लूँगा या कर लूँगा, ठीक है। मैंने क्या बोला कि कुछ भी आपको करना है, देखिए पहले क्या है, ठीक है, कि आप शुरुआती है, शुरुआत में मोस्टली क्या है, आपको लगेगा कि हाँ मैं सही हूँ, लेकिन क्या है, वहाँ तक, यहाँ तक पहुँचने पे आपको रास्ता खुद से बनाना पड़ता है। यहाँ तक पहुँचने में आपको कई बार कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, कई बार आपको हारना पड़ता है, ठीक है, कई बार आपको हारना पड़ता है, कई बार आपको असफलता हाथ मिलती है, कई बार गिरना पड़ता है, लेकिन कोई नहीं, जब तक आप खुद नहीं चाहोगे कि मैं इसको छोड़ दूँ, यहाँ तक नहीं पहुँच पाऊँगा, तब तक आपको कोई भी हरा नहीं सकता। मीन्स आप, आपके सब कुछ मन पे ही डिपेंड है, ये सब कुछ आप पे ही डिपेंड है, ठीक है। देखिए इसी से रिलेटेड मेरा क्या है आज का थॉट्स। देखिए मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, याद करिए, याद रखिए कि आप अगर हार गए हैं तो एक बार जीत सकते हैं, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान, मैंने अभी बोला है कि अगर आप मन से आप हार जाएंगे कि मैं ये एग्जाम क्रैक नहीं कर कर पाऊंगा या कर पाऊंगी, तो कभी नहीं कर पाएंगे, चाहे आपके सामने कितने भी अच्छे लोग आ जाए, कितने अच्छे आपको वहाँ पहुँचाने के टीचर या कोई भी आ जाए, तो आप वहाँ तक नहीं पहुँच सकते जब तक आपकी इच्छा शक्ति नहीं होगी, ठीक है। देखिए क्या है, मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी जीत नहीं सकता। इसलिए मन को अपने जीत के लिए दृढ़ बनाओ। कि मैं कितनी बार बोलती हूँ कि पहले खुद पे, खुद पे विश्वास रखो, खुद पे कॉन्फिडेंट रखो कि मैं ये एग्जाम क्रैक कर लूँगी या कर लूँगी, या आप जो भी खुद पे कॉन्फिडेंट रखना आज के तौर पे बहुत ही बड़ी बात है, ठीक है। लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी जीत नहीं सकता, इसलिए मन को अपने जीत के लिए दृढ़ बनाए, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। आइए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है।
आज का टॉपिक है हमारा सामाजिक विकास। क्या है? सामाजिक विकास, ठीक है। भाग बी, हमने भाग ए कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। देखिए सामाजिक विकास के अंतर्गत हम लोग मानव विकास क्या पढ़ेंगे, मानव विकास, और क्या पढ़ेंगे, सामाजिक योजनाएं, जो भी योजनाएं हैं, ठीक है, हम इस सब की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, मानव विकास, ह्यूमन डेवलपमेंट। क्या पढ़ेंगे, मानव विकास, ह्यूमन डेवलपमेंट। देखिए ये वो अवधारणा होती है जिसमें क्या होता है, ये लोगों के विकल्प क्या कर देता है, वृद्धि कर देता है, मीन्स उनके जीवन गुणवत्ता में सुधार लाता है, ठीक है। जीवन जो भी लाइफ क्वालिटी होती है उसमें क्या करता है, ये सुधार लाता है। और क्या क्या करता है, दीर्घ एवं स्वस्थ जीवन जीने के लिए ये इसका उद्देश्य है। और क्या है, ज्ञान प्राप्त करना, ठीक है, और शिष्ट मतलब अच्छे से जीवन जीने के लिए इसका सारा पक्ष है, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं क्या है। देखिए इसके लिए क्या करते हैं, एक रिपोर्ट जारी होती है जिसको बोलते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। क्या बोलते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसे बोलते हैं मानव विकास सूचकांक, ठीक है, मानव विकास सूचकांक जिसको बोलते हैं, मीन्स एच डी आई, ठीक है।
ये रिपोर्ट जारी किया जाता है, ठीक है। ये आ, क्या होता था, जो ये रिपोर्ट है एसडीआई, जो एसडीआई रिपोर्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये वर्ष 1990 से 2009 तक जो इसके आयाम थे, क्या क्या इसके आयाम थे, आइए हम लोग देखते हैं। स्वस्थ एवं रचनात्मक जीवन का संकल्प है, मतलब कि आप हेल्दी रहें, ठीक है, आपकी हेल्थ अच्छी रहे, और क्या रहें, और आप दीर्घ जीवन जिए, ठीक है, और जीवन निर्वाह अच्छे से आप हो जाए, ठीक है, और प्रौढ़ साक्षरता, इसमें क्या किया गया है, प्रौढ़ साक्षरता, ठीक है, प्रति व्यक्ति घरेलू उत्पाद लिए गए थे, क्या लिया गया था, प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति घरेलू उत्पाद लिए गए थे। लेकिन फिर क्या हुआ था, 2010 से इसमें कुछ चेंजेस आए थे। क्या चेंजेस आए थे, इसके आयाम चेंज हो गए थे। अब इसमें क्या हुआ था, इसमें जीवन प्रत्याशा पे बल दिया गया। किस पे दिया गया, जीवन प्रत्याशा पर बल दिया गया। और क्या दिया गया, शिक्षा पर, किस पे, शिक्षा पर दिया गया। और तीसरा हमारा क्या दिया गया, प्रति व्यक्ति क्या दिया गया, प्रति व्यक्ति आय, क्या दिया गया, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, ठीक है, इस पर क्या दिया गया, बल दिया गया। ये भी हम लोग देखेंगे धीरे धीरे करके, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं। देखिए देखिए मानव विकास क्या है, मानव विकास एक व्यापक अवधारणा है जो लोगों के विकल्पों में वृद्धि करता है, अभी हमने बताया, और उनके जीवन में सुधार लाता है। दीर्घ एवं स्वस्थ जीवन जीना, ज्ञान प्राप्त कर पाना, एक शिष्ट जीवन जीने के पर्याप्त साधनों का होना मानव विकास के सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष है। समझ में आ गया क्या है, देखिए एक बार फिर से, मानव विकास एक व्यापक अवधारणा है जो लोगों के विकल्पों में वृद्धि करता है और उनके जीवन में सुधार लाता है। दीर्घ एवं स्वस्थ जीवन जीना, ज्ञान प्राप्त कर पाना, एक श्रेष्ठ जीवन जीने के पर्याप्त साधनों का होना मानव विकास के सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अभी मैंने बताया है इसमें एक रिपोर्ट जारी की जाती है, क्या बोलते हैं इसको, मानव विकास सूचकांक, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। देखिए मैंने क्या बताया था कि जो दो हजार, जो 1990 से 2009 तक थे, इसके हम लोग क्या क्या आयाम थे, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए मैंने क्या बताया था, जो लंबे स्वस्थ एवं रचनात्मक जीवन के संकल्प से प्रेरित हैं, के निर्माण हेतु स्वस्थ एवं दीर्घजीविता, ज्ञान तथा जीवन निर्वाह स्तर से संबंधित संकेतक जैसे जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, प्रौढ़ साक्षरता, प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद लिए गए थे। क्या क्या लिए गए थे उस टाइम, क्या क्या थे, देखिए जीवन निर्वाह स्तर से क्या क्या करने के लिए, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, और क्या था, प्रौढ़ साक्षरता, और क्या था, प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद लिए गए थे, ठीक है। ये कब लिए गए थे, दो उन्नीस सौ नब्बे से 2009 तक इन्हीं सूचकांक पर, इन्हीं आयामों तक सूचकांक हमारा जारी किया जाता था, ठीक है। लेकिन बाद में हमारे 2010 में बहुत सारे चेंजेस आए। क्या है, कालांतर में मानव विकास सूचकांक को और अधिक व्यवहारिक रूप देने हेतु मानव विकास रिपोर्ट 2010 में अनेक बदलाव किए गए। आइए हम लोग देखते हैं क्या है बदलाव, ठीक है, हम लोग देखते हैं क्या है बदलाव, ठीक है।
देखिए मैंने बताया था ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, यूएनडीपी द्वारा ये जारी किया जाता है। मीन्स संयुक्त राष्ट्र क्या है, संयुक्त राष्ट्र का, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, ठीक है, यूएनडीपी, ठीक है, द्वारा ये जारी किया जाता है, ठीक है। देखिए इसका जो भी, इस अवधारणा का जो विकास है किसने किया था, पाकिस्तानी, किसने किया था, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री कौन है, कई बार पूछा गया है इनके नाम, महबूब, याद रखिएगा, महबूब उल हक, महबूब उल हक, ठीक है। और किसने किया था, अमर्त्य सेन, किसने किया था, अमर्त्य सेन, इन्होंने नोबेल पुरस्कार भी जीता है, ठीक है, अमर्त्य सेन ने किया था, ठीक है। अ, क्या हुआ था दो हजार, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में जो महबूब, महबूब उल हक और, और कौन थे, और कौन थे, अमर्त्य सेन, ये दोनों के द्वारा पहले ही, अ, क्या किया गया है, पहले ही संस्करण का प्रकाशन किया गया है, ठीक है, ठीक है, ओके। देखिए क्या है, देखिए मानव विकास सूचकांक की अवधारणा का विकास पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक तथा नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन ने किया था, ठीक है। किसने किया था, मैंने क्या बताया है कि क्या किया था, अवधारणा का विकास पाकिस्तानी अर्थशास्त्री कौन है, महबूब उल हक तथा नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक अमर्त्य सेन ने किया था। मानव विकास रिपोर्ट के पहले संस्करण में बताया अभी, पहले संस्करण का प्रकाशन जो 1990 में हुआ था, इन्हीं दोनों अर्थशास्त्रियों के मदद से किया गया था। लेकिन वर्ष 1990 से वार्षिक आधार पर संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम मीन्स यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित किया गया था, प्रकाशित किया जाता था, ठीक है, और आज भी इसी से, इसी के द्वारा ही प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। समझ में आ गया। पहले संस्करण में इन्हीं दो, दो दोनों के द्वारा अर्थशास्त्रियों की मदद लिया गया, लेकिन जब ये 1990 से यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता था। आइए हम लोग कुछ और देखते हैं, इनके फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स हैं, थोड़ा आप इसको माइंड में रख लीजिएगा। देखिए हमेशा सूचकांक में आप वो पॉइंट याद किया करिए जो कौन जारी करता है, तो, तो उसमें कौन जारी करता है, H D I U N D P, ठीक है। देखिए ध्यानतव्य है कि एच डी आर संपादकीय रूप से यूएनडीपी से स्वतंत्र प्रकाशक है, ठीक है। क्या है, ध्यानतव्य है, ध्यान है कि आपको एच डी आर। देखिए अब क्या है, वर्ष 2007 तथा 2008 की मानव विकास रिपोर्ट को संयुक्त रूप से प्रकाशित किया गया था। क्या किया गया? देखिए कुछ फैक्ट हैं जो आपको ध्यान में रखिए, रखना है, लेकिन इतना नहीं, आपको बस यही याद रखिए जो एचडीआई है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है, किसके द्वारा जारी किया जाता है, यूएनडीपी द्वारा। और इसको पहला संस्करण किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया था वो याद रखिएगा, ठीक है। देखिए बस फैक्ट है, आप ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। वर्ष 2007 और 8 की जो मानव विकास रिपोर्ट को संयुक्त रूप से प्रकाशित किया गया था तथा वर्ष 2012 एवं 2017 में मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित नहीं की गई थी, ठीक है। 2012 और 2017 में एचडीआई ये जो रिपोर्ट है इंडेक्स ये प्रकाशित नहीं की गई थी, ठीक है। अब देखिए एक बार पुनः वर्ष 2021 और 2022 की मानव विकास रिपोर्ट को संयुक्त रूप से जारी किया गया था। आप देखिए दो बार जारी हो चुका, पहली बार जारी कब हुआ है? 2007 और 8 के बीच में, और कब हुआ है अब 2021 से और 22 के बीच में संयुक्त रूप से जारी किया गया है। वही 2012, 2012 और 2017 में प्रकाशित नहीं किया गया है, ठीक है। देखिए मैं इतनी बार रिपीट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आपको यहीं पे ही आपको 80 टू 90 परसेंट आपको यहीं ही याद हो जाए इसी क्लास में ही, ठीक है। अब देखिए वर्ष 2010 से एचडीआर में मानव विकास को मापने के संदर्भ में नवीन प्रक्रिया अपनाई जा रही है, ठीक है। अभी हमने बताया, सब हम बात कर चुके हैं पहले आपसे। वर्ष 2014 में मानव विकास सूचकांक के साथ विकास के साथ लैंगिक विकास सूचकांक मींस जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स भी प्रकाशित किया गया। इसके साथ और कौन सा प्रकाशित किया गया? जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स प्रकाशित किया गया। अब हम देखेंगे, देखिए इसमें क्या क्या है। समग्र मानव क्या है? समग्र मानव विकास सूचकांक, समग्र मानव विकास सूचकांक, ठीक है। देखिए इसमें जो कितने आयाम हैं इसके, जो हमने बताया था कि एक जीवन प्रत्याशा हो जाएगा, एक शिक्षा हो जाएगा और एक हमारा क्या हो जाता है, हो जाएगा प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, ठीक है। ये हमारे आयाम इसमें शामिल हुए हैं। देखिए समग्र मानव विकास सूचकांक एचडीआई मानव विकास के तीन मूलभूत आयामों को समाहित करता है। पहला क्या है, देखिए याद रखिएगा, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा या संभावित कुल आयु हो जो लंबे और स्वस्थ जीवन जीने की क्षमता को प्रतिबंधित करती है। क्या है? दूसरा क्या है, देखिए स्कूली शिक्षा के औसत वर्ष और स्कूली शिक्षा के संभावित वर्ष जो ज्ञान अर्जित करने की क्षमता दर्शाते हैं। और तीसरा क्या है, आइए हम लोग देखते हैं तीसरा क्या है। देखिए प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय जिससे शालीन जीवन स्तर हासिल करने की क्षमता की झलक मिलती है। क्या क्या है, देखिए क्या क्या है, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा और क्या है, स्कूली शिक्षा के औसतन वर्ष और स्कूली शिक्षा के संभावित वर्ष, जो क्या करे ज्ञान अर्जित करने पर इन्होंने बल दिया। किस पे दिया? ज्ञान अर्जित करने पर इन्होंने बल दिया। और क्या है, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय जिससे उतनी हमें हो जाए कि जिससे हम शालीन जीवन के लिए हमें हमें उतना मिल जाए, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट हम देखते हैं। और देखिए और क्या है, अधिक विशद रूप से मानव विकास को मापने के लिए मानव विकास रिपोर्ट चार अन्य समग्र सूचकांक भी प्रस्तुत करती है। क्या है, चार अन्य समग्र सूचकांक भी प्रस्तुत करती है। देखिए इसमें पहला क्या है, देखिए पहला क्या है, असमानता समायोजित एचडीआई असमानता के सीमा के अनुसार एचडीआई में कटौती कर देता है। क्या कर देता है, असमानता समायोजित एचडीआई जो होता है क्या कर देता है, जो असमानता की सीमा जो होती है इसमें क्या कर देता है, कटौती कर देता है। दूसरा हम देखेंगे क्या कर देता है, लैंगिक विकास सूचकांक, ठीक है, जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स क्या कर देता है, ये क्या करता है, महिला और पुरुष एचडीआई मानों की तुलना करना है, ठीक है। थर्ड क्या कर देता है, लैंगिक असमानता सूचकांक महिला सशक्तिकरण पर प्रकाश डालता है, ये तो आप बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। अब नेक्स्ट देखिए बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, ठीक है, निर्धनता के आय विहीन आयामों को यह मापता है, ठीक है। तो इसमें क्या क्या हो जाएगा, पहला देखिए क्या है, असमानता समायोजित एचडीआई, दूसरा क्या है, लैंगिक विकास सूचकांक, तीसरा क्या है, लैंगिक असमानता सूचकांक, फोर्थ हमारा क्या है, चौथा क्या है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, ठीक है, या देखिएगा। अब देखिए जो 2021 और 22 का सम्मिलित रूप से जारी किया गया था, देखिए इसमें क्या है, मैंने अभी बताया इसमें तीन आयाम लेते हैं, क्या है, जीवन प्रत्याशा सूचकांक, शिक्षा सूचकांक और आय सूचकांक, ठीक है। शिक्षा सूचकांक में क्या क्या अभी हमने देखा था, क्या क्या लेते हैं, स्कूल अवधि के औसत वर्ष, स्कूल अवधि के अनुमानित वर्ष, ठीक है, ठीक है। अभी हमने बताया था जो एचडीआई के आकलन हेतु रिपोर्ट, मानव विकास रिपोर्ट जो 2021-22 में इसमें सम्मिलित रूप से ये संयुक्त रूप से इसको जारी किया गया था, ठीक है। अभी ये देखिए उपरोक्त के अतिरिक्त, उपरोक्त के अतिरिक्त रिपोर्ट में दो अन्य घटकों कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जनों एवं भौतिक पदचिन्ह के प्रभाव को दर्शाने हेतु एक नए मापदंड कौन से हैं, देखिए कौन से हैं, गृही दबाव समावेजित एचडीआई, क्या है, PHDI, planetary pressures adjusted HDI, क्या है, प्लेनेटरी प्रेशर्स एडजस्टेड एचडीआई को भी इसमें शामिल किया गया। देखिए इसमें क्या किया गया है, इसमें दो अन्य घटक कौन कौन से हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन एवं भौतिक पदचिन्ह को जो दर्शाने वाले क्या है, एक नए मापदंड जारी किया गया जिसको क्या बोलते हैं, पीएचडीआई। क्या है PHDI, planetary pressures adjusted HDI को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। आइए हम लोग देख, देख, आइए देखते हैं मानव विकास रिपोर्ट जो 2021-22 संयुक्त रूप से ये, ये जारी किया गया था। देखिए ये कब प्रकाशित किया गया था, 8 सितंबर 2022 को। इतना इसमें नहीं पूछेगा, बस वही पूछ लेगा किसके द्वारा जारी किया गया था और इंडिया का स्थान क्या है, ठीक है, और इसकी रिपोर्ट का नाम क्या है। देखिए किसके द्वारा जारी किया गया था, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा। इतनी बार मैंने बोला है, अब तो आपको याद हो ही गया होगा, ठीक है। रिपोर्ट का नाम क्या है, uncertain time unsettled lives shaping our future in a transforming world, ठीक है। क्या क्या है, क्या रिपोर्ट का नाम था, नाम है uncertain times unsettled lives shaping our future in a transforming world. देखिए वर्ष 2021 में संपूर्ण विश्व का संयुक्त रूप से मानव विकास सूचकांक मूल्य कितना है, 0.732। वर्ष 2021 में विश्व में जन्म के समय औसत जीवन प्रत्याशा कितना है, 71.4 वर्ष। ये सब आपको याद नहीं रखने हैं, बट एक बार आप ऐसे इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। विश्व की अनुमानित स्कूलिंग अवधि 12.8 वर्ष, औसत स्कूलिंग अवधि कितनी है, 8.6 ईयर्स, ठीक है। देखिए प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय सोलह हजार सात सौ बावन डॉलर आकलित की गई है, ठीक है। मानव विकास रिपोर्ट जो 2021-22 के तहत जारी मानव विकास सूचकांक, और देखिए इसके क्या क्या हमारे तथ्य हैं। देखिए इसमें कुल देश कितने शामिल थे, एक सौ इक्यानवे शामिल थे, जिसमें से शीर्ष देश कौन है, स्विट्जरलैंड है। दूसरा किसका स्थान है, नॉर्वे का, और तीसरा किसका है, आइसलैंड का, ठीक है।
तो इसमें पहला किसका है? स्विट्जरलैंड का। दूसरा किसका है? नॉर्वे का। तीसरा किसका है? आइसलैंड का। ये हम याद रखेंगे कि ठीक है, एग्जाम में ये पूछ लेता है, ठीक है, कि पहला स्थान या दूसरा, तो आप तीन तक आप रख लीजिए, कभी रेयर क्वेश्चन का बना लिया, बना दिया एग्जाम में तो पूछ सकता है, वरना आप यही याद करिएगा फर्स्ट, ठीक है। अंतिम स्थान किसका है ये भी आप ध्यान रखिए। अंतिम स्थान है दक्षिण सूडान का, कितना है? एक सौ इक्यानवे स्थान। देखिए और क्या इंपॉर्टेंट है, भारत की स्थिति। जब हम सभी रिपोर्ट पढ़ रहे होंगे तो हम देखेंगे कि इसमें भारत की स्थिति क्या है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो भारत की स्थिति कितनी है? एक सौ बत्तीसवें स्थान पर है, ठीक है। एचडीआई मूल्य कितना है? Zero point six three three. जीवन प्रत्याशा क्या कितना है? सिक्स सेवन पॉइंट टू वर्ष। तो आप बस ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब देखिए क्या है, कुछ हमारे रैंक हैं जो निम्न निम्न मानव विकास, ठीक है, पूछेगा नहीं बट लास्ट वाला ही पूछ सकता है। तो हमारा क्या है? दक्षिण सूडान है, दक्षिण सूडान है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है हमारा? चाड का एक सौ नब्बे है, ठीक है। वन, वन एट नाइन का किसका है? नाइजर का है, ठीक है। ये सब अफ्रीका के ही सब कंट्री हैं, ठीक है। अब क्या है, मध्य अफ्रीकी गणराज्य के कितने हैं? वन एट एट हैं। बुरुंडी के कितना है? वन एट सेवन है, ठीक है। अफगानिस्तान के कितने हैं? ध्यान रखिएगा कितना है, वन एट्टी पूछेगा नहीं बट आप देख लीजिए। और एक सौ इकसठ कितनी है, किसकी है? पाकिस्तान की एक सौ इकसठ की है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, देखिए उच्च मानव विकास, उच्च मानव विकास, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, उच्च मानव विकास, देखिए उच्च मानव विकास में क्या है, देखिए हमारा क्या है, मध्यम मानव विकास, ठीक है, मध्यम मानव विकास। और एक क्या है, असमानता समायोजित मानव विकास, ठीक है। हम क्या है हमारा, पहला क्या है हमारा, आइसलैंड, नॉर्वे और डेनमार्क।
एक क्या है, मध्यम मानव विकास, और क्या है, असमानता समायोजित मानव विकास, और क्या है हमारा उच्च मानव विकास। देखिए उच्च मानव विकास में कौन कौन से आते हैं, क्या है देखिए श्रीलंका, चीन, ब्राजील। क्या है, श्रीलंका 73 है, चीन 79 है, वही ब्राजील की बात करें तो ये सेवेंटी वो एट्टी सेवन है, ठीक है। अब क्या है मध्यम मानव विकास क्या है, देखिए भूटान कितना है, भूटान है, बस ऐसे आप माइंड में रखिए, याद करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। भारत के याद रखिएगा कितना है, 132, भूटान है, बांग्लादेश है, भारत है, नेपाल, नेपाल है। तो भारत किसमें आता है, मध्यम मानव विकास में भारत आता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। असमानता समायोजित मानव विकास सूचकांक में कौन आता है, आइसलैंड, नॉर्वे, डेनमार्क। क्या है, आइसलैंड, नॉर्वे, डेनमार्क। अब देखिए ये हमारी।
अभी हमने देखा है कि ये कब जारी हुआ है, ये 8 सितंबर 2022 को ये जारी हुआ है। शीर्ष स्थान किसका है? स्विट्जरलैंड का है। अंतिम स्थान किसका है? दक्षिण सूडान का अंतिम स्थान है। अभी ये सब हम लोगों ने देख लिया है। अब आप ये देखिए सूचकांक में भारत की स्थिति क्या है, ठीक है। देखिए जब आप मेंस लिखेंगे UPPSC का तब ये डेटा इसी में आपको काम आएगा, ठीक है। लेकिन आप थोड़ा सा आप देख लीजिए, ठीक है, क्या है देखिए जन्म के समय जीवन प्रत्याशा कितना है? 67.2 वर्ष। जन्म के समय जीवन प्रत्याशा कितना है? 67.2 वर्ष, ठीक है। स्कूल अवधि के औसत वर्ष कितना है? 6.7, ठीक है, ये स्कूल अवधि के औसत वर्ष है। स्कूल अवधि के अनुमानित वर्ष कितना है? 11.9, क्या है? 11.9। प्रति व्यक्ति जीएनआई कितना है? प्रति व्यक्ति जीएनआई कितना है? कितना है बताइए, कितना है? 6590 डॉलर। कितना है? 6590 डॉलर। लैंगिक असमानता मानव लैंगिक असमानता सूचकांक मूल्य क्या है? 0.490, ठीक है। असमानता समायोजित एचडीआई मूल्य कितना है? 0.475। लैंगिक विकास सूचकांक मूल्य कितना है? लैंगिक विकास सूचकांक मूल्य कितना है? 0.849, ठीक है। बस आप इसको देख लीजिए, याद आप इसको मत करिएगा, ठीक है। अब आप देखिए, अब क्या है, भारत में लैंगिक विषमता की स्थिति, ठीक है। देखिए क्या है, जन्म पर जीवन प्रत्याशा कितना है हमारा जन्म पर भारतीय ऑफर कितना है, अभी हम लोगों ने देखा कितना है 67.2। पुरुष इसमें कितना है, पुरुष का 65.8, महिला कितना है 68.9। स्कूल अवधि के औसत वर्ष कितने हैं 6.7, पुरुष में कितना है 7.2, महिला में कितना है 6.3। स्कूल अवधि के अनुमानित वर्ष क्या है 11.9, 11.9, ठीक है। और क्या है 11.8 या 11.8, ठीक है, ऐसे। और क्या है 11 पॉइंट कितना है 11.9, ठीक है। प्रति व्यक्ति जीएनआई डॉलर में कितना है, देखिए 6590, ये भारतीय औसत है। पुरुष कितना है 10,633, महिला कितना है 2277। असमानता समायोजित एचडीआई मूल्य कितना है 0.475। लैंगिक असमानता सूचकांक मूल्य कितना है 0.490। लैंगिक विकास सूचकांक मूल्य कितना है 0.849 है, ठीक है, अभी हम लोगों ने देखा है। देखिए क्या है, एंथ्रोपोसीन युग में अनिश्चितताएं क्या है, एंथ्रोपोसीन युग में अनिश्चितताएं क्या है, देखिए इसमें डिजिटलीकरण, भेदभाव और क्या है ग्रहीय पृथ्वी पर दबाव, हिंसा और आर्थिक सुरक्षा, ठीक है, ये एंथ्रोपोसीन युग में अनिश्चितताएं हैं। देखिए मानव असुरक्षा की धारणा बढ़ रही है, आप देख रहे होंगे मानव मानव असुरक्षा की, मानव की प्रोटेक्शन की, की क्या हो रही है कि अब इसको क्या किया जा रहा है, प्रोटेक्शन में मीन्स कमी आ रही है, मानव सुरक्षा में कमी आ रही है, ठीक है। देख रहे हैं क्या है, कोविड 19 महामारी से पहले भी लैंगिक वैश्विक स्तर पर प्रत्येक सेवन में से छह से अधिक लोग असुरक्षित महसूस करते थे। आप देखिए अगर सात व्यक्ति हैं उनमें से छह व्यक्ति अपने आप को क्या करते थे, असुरक्षित महसूस करते थे, ठीक है। और देखिए इसमें क्या है, लगभग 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 है, ठीक है, लगभग है, ठीक है, लगभग 450 मिलियन बच्चे, क्या है, लगभग 450 मिलियन बच्चे या प्रत्येक छह में से एक बच्चा छह में से एक बच्चा युद्धग्रस्त क्षेत्रों में रह रहे हैं, ठीक है। लगभग कितने बच्चे? लगभग 450 मिलियन बच्चे या प्रत्येक प्रत्येक छह में से एक बच्चा युद्धग्रस्त क्षेत्रों में रह रहे हैं। अब देखिए, अब क्या है, उनको मानसिक कष्ट और बढ़ती असमानता को भी झेलना उनको पड़ता है। मानसिक कष्ट देखिए, वैश्विक महामारी के पहले वर्ष के दौरान वैश्विक स्तर पर मानसिक अवसाद व बेचैनी के मामलों में 25% से अधिक की वृद्धि हुई है, ठीक है। आजकल लोग क्या है, मेंटल, मेंटल प्रॉब्लम से बहुत लोग झूल, बहुत लोग इसको क्या झेल रहे हैं मेंटली प्रॉब्लम से, ठीक है। और क्या है, बढ़ती असमानता, वैश्विक आय वितरण का शीर्ष 10% हिस्सा वैश्विक वार्षिक उत्सर्जनों की लगभग आधी मात्रा के लिए जिम्मेदार है, ठीक है। कितना हमारा? आधी मात्रा के लिए ये जिम्मेदार है, जबकि निचला 50% क्षेत्र केवल 12% उत्सर्जन के लिए ही जिम्मेदार है, ठीक है। अब देखिए क्या है, बेरोक टोक जलवायु परिवर्तन, कौन सा बेरोक टोक जलवायु परिवर्तन आने वाले दशक में 132 मिलियन लोगों को गरीबी की ओर ढकेल सकता है, ठीक है। क्या हो जाएगा हमारा क्लाइमेट चेंज जब होगा हमारा, ठीक है, तो 132 मिलियन, अ, अ, लोगों को ये गरीबी की ओर और ढकेल सकता है, ठीक है। देखिए कितना बड़ा डाटा है। अब देखिए दूसरा टॉपिक, देखिए जो पहला टॉपिक था ये एचडीआई था, ठीक है। अब दूसरा टॉपिक देखिए रोजगार, क्या है दूसरा टॉपिक, रोजगार बेरोजगारी तथा कल्याणकारी योजनाएं हैं, ठीक है। देखिए क्या है, योजनाएं हैं, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए रोजगार क्या है आप लोग सभी जानते हैं, ठीक है। रोजगार मतलब क्या है कि, अ, जो भी हमें मजदूरी, मजदूरी वह मजदूरी दर, अ, क्या है कि जो हमें काम करने के लिए उपलब्ध है, ठीक है, तो वो किसमें आते हैं, रोजगार में। देखिए ऐसे व्यक्ति जो वर्तमान, क्या है रोजगार, ऐसे व्यक्ति जो वर्तमान मजदूरी दर पर काम करने के लिए उपलब्ध है, मतलब जो मजदूरी दर चल रही है उस पर काम करने के लिए ये वो उपलब्ध है और उन्हें काम भी उपलब्ध हो जाता है और उन्हें काम भी मिल जाता है, तो वो किसमें आता है, रोजगार में आता है, ठीक है। वही हम बात करें बेरोजगारी के लिए, देखिए ऐसे व्यक्ति जो वर्तमान मजदूरी दर पर काम करने हेतु तैयार हैं, तैयार तो हैं कि ये कि कुछ भी हमें मिलेगा मजदूरी दर जो इसमें चल रही है, हम तैयार तो हैं, लेकिन उन्हें काम नहीं मिलता, काम उपलब्ध नहीं है, तो किस श्रेणी में आ जाएंगे वो, बेरोजगार, ठीक है। रोजगार किसमें आएंगे कि जो चल रही है मजदूरी दर उस पर वो काम करने के लिए उपलब्ध हैं तथा काम भी है, तो वो रोजगार में आएंगे। और बेरोजगार क्या है कि जो मजदूरी दर चल रही है, काम करने के लिए तैयार हैं लेकिन उन्हें काम ही नहीं मिल रहा है, तो किस पे आएंगे, बेरोजगारी पे आएंगे, ठीक है। अब देखिए श्रम बल क्या है, श्रम बल जनसंख्या का वह भाग, जनसंख्या का वह भाग जो संदर्भ अवधि के दौरान नियोजित थे, काम की तलाश में थे या काम के लिए उपलब्ध थे, क्या है श्रम बल, क्या है जनसंख्या का वो भाग जो संदर्भ अवधि के दौरान नियोजित थे, काम की तलाश में थे या काम के लिए उपलब्ध थे, मतलब बेरोजगार थे, ठीक है, ये श्रम बल था। अब देखिए श्रम बल समूह, आप देखिए श्रम बल समूह, देखिए श्रम बल समूह, एक हमारा श्रम बल समूह आप देख रहे हैं, इसमें क्या आता है श्रम बाजार समूह, आप देखिए एक हमारा श्रम बल समूह है, एक हमारा श्रम बल में शामिल नहीं है। क्या हमारा श्रम बल, श्रम बाजार समूह में आप देखिए, एक हमारा श्रम बल समूह है, एक हमारा क्या है, श्रम बल में शामिल नहीं है, ठीक है, शामिल नहीं है। देखिए जन कार्यशील जनसंख्या का हमारा दो आते हैं, किसमें, एक श्रम बल में आते हैं कार्यशील जनसंख्या, एक आता है श्रम बल में शामिल नहीं है। जो श्रम बल में है वो क्या है, उसमें बेरोजगार, ठीक है, देख रहे होंगे जॉब्स के लिए ये क्या है, बेरोजगार। दूसरा क्या है, देखिए आप, बेरोजगार, अंशकालिक रोजगार क्या है, आप देख रहे होंगे इसमें क्या है, अंशकालिक रोजगार, ठीक है, पूर्णकालिक रोजगार, ठीक है। अंशकालिक मीन्स क्या है, जो आप कुछ टाइम के लिए जॉब कर लिया, ठीक है, पूर्णकालिक रोजगार, ठीक है, पूर्णकालिक रोजगार। अब देखिए आप इसमें क्या है, श्रम बल में शामिल नहीं है कौन कौन से, जो सेवानिवृत्त हैं, ठीक है, इस श्रम बल में शामिल नहीं है। और क्या है, स्थायी रूप से काम करने में अक्षम, ये भी नहीं है, अन्य कारणों से काम की तलाश नहीं है, ये सब किसमें है, श्रम बल में शामिल नहीं है। अब हम देखेंगे श्रम बल भागीदारी रेट, श्रम बल भागीदारी रेट एल एफ पी आर, ठीक है, एल एफ पी आर कुल आबादी में श्रम बल के अंतर्गत आने वाले व्यक्तियों अर्थात कहीं कार्यरत या काम की तलाश में हो या काम के लिए उपलब्ध के प्रतिशत के रूप में परिभाषित है। आप देख रहे हैं कितना है, भागीदारी दर इक्वल टू क्या है ये, देखिए आप, श्रम बल अपान कार्यशील जनसंख्या इंटू हंड्रेड, ठीक है, ये भागीदारी दर। अब हम बात करेंगे कामगार जनसंख्या, कामगार जनसंख्या अनुपात। देखिए कुल आबादी में रोजगार प्राप्त व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित है। बेरोजगारी दर की बात करें हम क्या है, देखिए बेरोजगारी दर क्या है, बेरोजगार, बेरोजगार अपान श्रम बल इंटू हंड्रेड, ठीक है, श्रम बल में शामिल कुल लोगों में बेरोजगार व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित इसको किया गया है, ठीक है। अब देखेंगे हम लोग क्रियाकलाप की स्थिति क्या है, क्रियाकलाप की स्थिति एक है समान स्थिति, एक है वर्तमान साप्ताहिक स्थिति। जो समान स्थिति है आप देखिए, किसी भी व्यक्ति के क्रियाकलाप की स्थिति का निर्धारण निर्दिष्ट संदर्भ अवधि के दौरान उस व्यक्ति द्वारा किए गए कार्यों के आधार पर किया जाता है, ठीक है। जब सर्वेक्षण की तारीख से ठीक पहले के तीन सौ पैंसठ दिनों के संदर्भ अवधि के आधार पर क्रियाकलाप की स्थिति का निर्धारण किया जाता है तो उसे इस व्यक्ति के समान क्रियाकलाप की स्थिति के तौर पर जाना जाता है। क्या है, तीन सौ पैंसठ दिनों के संदर्भ की अवधि के आधार पर क्रियाकलाप की स्थिति का निर्धारण किया जाता है, ठीक है। तो ये, जब होता है तीन सौ, जब क्या होता है तीन सौ पैंसठ दिनों के संदर्भ में के अवधि के आधार पर किया जाता है तो इस व्यक्ति की क्या बोलते हैं, इसको समान क्रियाकलाप की स्थिति के तौर पर इसको जाना जाता है। वही हम बात करें वर्तमान साप्ताहिक स्थिति, देखिए इसकी क्या है, जब सर्वेक्षण की तारीख से ठीक पहले के सात दिनों की संदर्भ अवधि के आधार पर क्रियाकलाप की स्थिति का निर्धारण किया जाता है। कितने दिनों में, देखिए साप्ताहिक है तो सात दिनों, ठीक है, तो उस व्यक्ति की वर्तमान साप्ताहिक स्थिति के रूप में जाना जाता है। क्या है, जब सर्वेक्षण की तारीख से, जब सर्वेक्षण की तारीख से ठीक पहले के सात दिनों की संदर्भ की अवधि के आधार पर इसको किया जाता है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, ठीक है, आप बस इसको ऐसे देख लीजिए, ठीक है। आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण दो हजार बीस इक्कीस में देखिए क्या है, ठीक है, इसमें देखिए L A P R, W P R, ठीक है, you are, ठीक है, ये आप इसको ऐसे देख लीजिए, ठीक है। पुरुष हमारा कितना है, वैसे देखिए पुरुष कितना हमारा एल एल पी आर में पुरुष कितना है? फिफ्टी सेवन पॉइंट वन है। डब्ल्यू पी आर में कितना है? फिफ्टी फोर पॉइंट वन है। यू आर में कितना है? थ्री पॉइंट नाइन में है, ठीक है। बस ऐसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। बेरोजगारी के प्रकार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है? बेरोजगारी के प्रकार बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछा है। देखिए जो जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको उसको स्पेशली बताऊंगी, ठीक है। जो कुछ ऐसे पढ़ना है तो आपको बोल दूंगी, बस इसको ऐसे रीड कर लो, ठीक है। बेरोजगारी के प्रकार कई बार पूछा गया है कि ये ये बेरोजगारी किसमें आती है, ठीक है। देखिए चक्रीय कितने क्या कौन कौन से प्रकार है? देखिए चक्रीय बेरोजगारी क्या है? चक्रीय बेरोजगारी, घर्षणात्मक बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी, ठीक है, मौसमी बेरोजगारी, ठीक है, आदर्श प्रच्छन्न बेरोजगारी, संरचनात्मक बेरोजगारी, ठीक है, इसमें क्या है? संरचनात्मक बेरोजगारी, और क्या है? शिक्षित बेरोजगारी, ठीक है, प्राविधिक बेरोजगारी और एक अन्य बेरोजगारी, ठीक है। देखिए जो चक्रीय बेरोजगारी है, क्या है? देखिए आप, जो चक्रीय बेरोजगारी है और घर्षणात्मक बेरोजगारी है, ये विकसित देशों की बेरोजगारी किसमें है? ये विकसित देशों की बेरोजगारी है, ध्यान रखिएगा। चक्रीय और घर्षणात्मक बेरोजगारी है, ये विकसित देशों की बेरोजगारी है, ठीक है। वही हम देखेंगे क्या है, संरचनात्मक बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी या आदर्श बेरोजगारी, ये किसकी है? किन देशों की? अल्प विकसित, किसकी? अल्प विकसित देशों की बेरोजगारी है, ठीक है। संरचनात्मक या प्रच्छन्न बेरोजगारी कहाँ है? अल्प विकसित देशों की बेरोजगारी है, ठीक है। और क्या है? देखिए ये देखिए ये बेरोजगारी के पार्ट जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आइए हम लोग एक करके देखते हैं। देखिए क्या है, देखिए विकसित देशों की बेरोजगारी कौन कौन सी, अभी हमने बताया कौन कौन सी है, चक्रीय बेरोजगारी और घर्षणात्मक बेरोजगारी किसकी है? विकसित देशों की बेरोजगारी है। अब देखेंगे अल्प विकसित देशों की बेरोजगारी कौन कौन सी है, संरचनात्मक और प्रच्छन्न बेरोजगारी ही किसकी है? अल्प विकसित देशों की बेरोजगारी। अब क्या देखिए, संरचनात्मक एवं घर्षणात्मक, संरचनात्मक एवं घर्षणात्मक बेरोजगारी क्या है? दर के योग को बेरोजगारी की प्राकृतिक दर कहते हैं। क्या कहते हैं? बेरोजगारी दर, इन सबकी बेरोजगारी दर के योग को क्या कहते हैं? प्राकृतिक दर कहते हैं, बेरोजगारी की प्राकृतिक दर कहते हैं। अब देखिए इनको हम थोड़ा डीप में देखेंगे क्योंकि डिफिनीशन पूछ लेता है कि चक्रीय बेरोजगारी क्या है, चक्रीय बेरोजगारी किसे कहते हैं, ठीक है, बताइए चक्रीय बेरोजगारी किसे कहते हैं। देखिए ऐसी बेरोजगारी जो समग्र मांग में कमी, ऐसी बेरोजगारी जो समग्र मांग में कमी तथा निष्क्रिय उत्पादन क्षमता के कारण हो और मांग में वृद्धि के साथ समाप्त हो जाए। मतलब आप देख रहे हो कि क्या है, क्या है इसमें, क्या है, जैसे ही मांग हो, ठीक है, मांग में, मांग में वृद्धि हो उसी के साथ ये समाप्त हो जाए, क्या बोलते हैं इसको? चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं। विकसित देशों में सबसे अधिक इसी प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है। क्या है देखिए, ऐसी बेरोजगारी जो समग्र मांग में कमी तथा निष्क्रिय उत्पादन क्षमता के कारण हो, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? चक्रीय बेरोजगारी। अब हम बात करेंगे संघर्ष, संघर्षात्मक या घर्षणात्मक बेरोजगारी क्या है। वह यह बेरोजगारी उस समय उत्पन्न होती है जब कोई व्यक्ति एक रोजगार को छोड़ दूसरे रोजगार की तलाश में होता है, ठीक है। इस प्रकार की बेरोजगारी प्रायः विकसित देशों के साथ साथ विकासशील देशों में भी देखने को मिलती है, ठीक है। क्या होते हैं संघर्षात्मक बेरोजगारी, क्या करता है इंसान कि अपनी इनकम या अपनी मजदूरी दर बढ़ाने के लिए वो एक जगह से दूसरे जगह क्या जाता है, रोजगार की तलाश करता है। एक जगह एक रोजगार को छोड़कर दूसरे रोजगार की तलाश करता है, तो उसे क्या बोलते हैं, घर्षणात्मक बेरोजगारी या संघर्षात्मक बेरोजगारी। अब देखिए मौसमी बेरोजगारी क्या है। देखिए मौसमी बेरोजगारी, आप ऐसे ध्यान रखिए, जो मौसमी बेरोजगारी है ये कृषि में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? ये कृषि क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। देखिए कृषि कार्यों में तो देखिए समय क्या है, कृषि कार्यों के समय तो श्रम बल को रोजगार मिलता है। देखिए जब क्या होता है, आप देखते होंगे जब क्या होता है, कृषि कार्य होता है तो क्या हो जाता है, इनको जब देखते होंगे बु, बुआई जुताई, तो उस समय इनको क्या मिल जाता है, कार्य मिल जाता है। लेकिन जैसे हम जैसे कुछ ही मौसम जैसे नहीं होता है, किस मौसम में कुछ नहीं होना है, तो उनको क्या होता है, रोजगार नहीं मिल पाता है। कटाई बुना कटाई बुआई, ठीक है, जुताई, इस सब में ये क्या हो जाता है, इनको इनको रोजगार मिल जाता है। तो ऐसे क्या बोलते हैं, मौसमी बेरोजगारी। मीन्स क्या होता है कि इनको मौसम के अकॉर्डिंग रोजगार मिलता है, ठीक है, और नहीं तो ऐसे इनको इनको बैठना पड़ता है, ठीक है। देखिए यह बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। कृषि कार्यों के समय तो श्रम बल को रोजगार मिलता है, किंतु कृषि के ढीले मौसम में श्रम बल को रोजगार नहीं मिलता है। तो ऐसे ऐसी बेरोजगारी को क्या कहेंगे हम लोग, मौसमी बेरोजगारी। अब देखिए ये कई बार पूछा है, आदर्श या प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या है, आदर्श या प्रच्छन्न बेरोजगारी, ठीक है। देखिए इसमें क्या है कि जैसे एक कार्य को, जैसे एक काम है, एक कार्य को एक लोग भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसमें क्या है, तीन चार लोग लगे हैं, तीन चार, देखिए एक लोग करने पर भी उतना ही मिलेगा, दो लोग भी करेंगे तब भी उतना मिलेगा, तीन लोग भी करेंगे तो उतना ही मिलेगा, ठीक है। ये किसमें होता है, प्राथमिक क्षेत्र में। आप देखते हो कहेंगे गाँवों में, कृषि में, कृषि में इतनी बड़ी जमीन होती है, उसी में एक लोग, एक भाई लगे हैं, उसी में दूसरे भी लगे हैं, उसी में तीसरे भी लगे हैं, तो क्या होगा, उनको तो ये लगेगा कि हम लोग रोजगार करते हैं, उनको तो ये लगेगा कि हम लोग तो रोजगार हैं, लेकिन दरअसल क्या है, वो बेरोजगार ही है, क्योंकि उसमें जो भी उत्पादन होगा, जो भी प्रोडक्शन होगा, वो तो इतना ही होगा ना, इतने ही क्षेत्र में होगा, चाहे उसमें दस लोग लग जाए, चाहे बीस लोग लग जाए, जब इसमें काम एक ही लोगों का है तो बस इतना ही लगे। तो ऐसे लोगों को क्या लगता है कि हम रोजगार है, लेकिन ऐसे नहीं। तो ऐसे ही इनको किसे बोलते हैं हम लोग, प्रच्छन्न बेरोजगारी में, ठीक है। देखो किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक लगे हुए लोगों को तकनीकी रूप से बेरोजगार माना जाता है, ठीक है। प्रच्छन्न बेरोजगारी प्राथमिक क्षेत्र में बहुतायत मात्रा में मिलती है, बहुतायत मिलती है, ठीक है। क्या है, किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक लोगों, आवश्यकता से अधिक लगे हुए लोगों को तकनीकी रूप से बेरोजगारी माना जाता है, ठीक है। तो उनको क्या कहते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी। अब हम देखेंगे संरचनात्मक बेरोजगारी, ठीक है, संरचनात्मक बेरोजगारी। देखिए देखिए इसमें क्या है, यह तब उत्पन्न होती है जब रोजगार के उपलब्ध अवसर और रोजगार पाने वाले की योग्यता में तालमेल नहीं होता है, ठीक है। मतलब क्या है कि मान लो उसको कुछ काम और आ रहा है, ठीक है, और किसी में उसको रोजगार मिला है दूसरा, तो जब दोनों में, जब उस व्यक्ति को वो काम आता ही नहीं है जिसमें रोजगार है, ठीक है, तो उन्हें क्या कहते हैं हम लोग, देखिए अर्थात रोजगार की आवश्यकता अनुसार बेरोजगार श्रमिकों की योग्यता नहीं होती, ठीक है। आप समझ रहे हैं कि जिसमें मैंने बोला क्या है, जैसे मान लो आपको, आप हैं IT sector, आपने क्या किया, बीटेक किया, और आपको रोजगार किसमें मिल रहा है, किसमें मिल रहा है कि उससे हटकर किसमें मिल रहा है, मान लो आपको किसमें मिल रहा है, आपको कपड़ा क्षेत्र में मिल गया, तो आप क्या करेंगे, तो आप वो अपना हंड्रेड परसेंट उसमें नहीं दे पाएंगे, क्योंकि आपको वो काम आता ही नहीं है, तो क्या है कि इसमें क्या है, इसमें आपकी योग्यता नहीं है, तो किसमें आ जाएगा ये? संरचनात्मक बेरोजगारी में। विकासशील तथा अल्प विकसित देशों में भारत में भी संरचनात्मक बेरोजगारी पाई जाती है। इस प्रकार की बेरोजगारी पूंजी कमी के कारण होती है। किस, किसके कारण होती है? पूंजी कमी के कारण होती है। ठीक है, देखिए नोट, भारत में बेरोजगारी मापन हेतु कई बार पूछा गया है, तो कौन आंकड़े इकट्ठा करता है? एन एस एस ओ। क्या कौन करता है? एन एस एस ओ। ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, भारत में बेरोजगारी के मापन हेतु राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन आंकड़े एकत्रित करता है। कौन करता है? एन एस एस ओ। ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए भारत में बेरोजगारी की माप, ठीक है, भारत में बेरोजगारी की माप, अब देखिए कौन कौन सी विधियां हैं? समान स्थिति यूजुअल स्टेटस, चालू साप्ताहिक स्थिति करंट वीकली स्टेटस, चालू दैनिक स्थिति करंट डेली स्टेटस। आप ये देखिए तीनों की, देखिए जब समान स्थिति जब होती है हमारी, देखिए जब समान स्थिति वाली होती है हमारी, क्या है, कोई यदि कोई व्यक्ति वर्ष के आधे से अधिक दिन, वर्ष के आधे के से अधिक दिन अर्थात एक सौ तिरासी दिन तक रोजगार प्राप्त नहीं करता तो उसे समान स्थिति का बेरोजगार माना जाता है। ठीक है, आधे से अधिक दिनों तक अगर उसे रोजगार नहीं मिलता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, समान स्थिति रोजगार। अब यही हम बात करेंगे करंट वीकली स्टेटस, मतलब चालू साप्ताहिक स्थिति में देखते हैं यदि सर्वेक्षण सप्ताह में किसी व्यक्ति को सप्ताह में एक घंटे, एक घंटे भी उसको रोजगार न मिले तो उसे क्या कहते हैं, चालू साप्ताहिक स्तर का रोजगार माना जाता है। देखिए सप्ताह में एक घंटे, ठीक है, और देखिए चालू दैनिक स्थिति करंट डेली स्टेटस, यदि किसी व्यक्ति को सर्वेक्षण सप्ताह में एक भी दिन का, एक भी दिन का काम या रोजगार ना प्राप्त हो सके तो उसे चालू दैनिक स्थिति का बेरोजगार माना जाएगा। ठीक है, देखिए इसमें क्या है, चालू दैनिक स्थिति में एक दिन भी ना मिल पाए सप्ताह में, और सप्ताह में एक घंटे भी ना मिल पाए, समान स्थिति में वर्ष के आधे से अधिक दिन अगर रोजगार ना मिल पाए तो उनको क्या बोलते हैं, यूजुअल स्टेटस। ठीक है, बेरोजगारी। ठीक है, अब क्या है, अब देखिए नोट, आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण क्या है, आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण पीएलएफएस रिपोर्ट क्या बोलता है, जून 2022 के अनुसार देश में वर्ष 2020-21 में समान स्थिति के आधार पर, समान स्थिति के मतलब वर्ष के आधे से अधिक के आधार पर बेरोजगारी दर कितनी है, 4.2 प्रतिशत है। किस पे है, किस वर्ष के अकॉर्डिंग, 2020 वर्ष। ठीक है, कौन सी रिपोर्ट आई है, पीएलएफएस आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण। ठीक है, अब देखिए परीक्षा के दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप देखिए अटल नव प्रवर्तन मिशन नीति आयोग द्वारा स्थापित किया गया था। किसके द्वारा किया गया है, नीति आयोग द्वारा स्थापित किया गया है। जिस कार्य को कम, जिस कार्य को कम व्यक्ति कर सकते हैं, देखिए कई बार आ गया, जिस व्यक्ति को कम, जिस कार्य को कम व्यक्ति कर सकते हैं उस कार्य में अधिक व्यक्तियों का लगे रहना क्या कहलाता है, प्रच्छन्न या आदर्श बेरोजगारी कहते हैं, मतलब इसमें दिखती नहीं है। प्रच्छन्न बेरोजगारी की स्थिति में सीमांत उत्पादकता कितनी होती है, जीरो होती है। ठीक है, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम वर्ष 2008 में आया। कब आया है, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम वर्ष 2008 में पारित हुआ। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम वर्ष 2005 में अधिनियमित तथा 2 फरवरी 2006 से लागू हुआ। ठीक है, जो आज हम लोग क्या बोलते हैं, मनरेगा। ठीक है, अब हम देखेंगे कुछ कल्याणकारी योजनाएं हैं। देखिए मैं सारी योजनाएं एक साथ आपको एक ही लेक्चर में मैं नेक्स्ट डे कंटिन्यू कर दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट टाइम जब भी लेक्चर बनाऊंगी मैं सारी योजनाएं जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है, ठीक है, तो मैं आपको एक ही वीडियो में उसको बना दूंगी, ठीक है। फ्रेंड्स आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं। अब मैं नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। आप जरूर मेरा लेक्चर कैसा लगा आप जरूर फीडबैक दीजिएगा। जितना हो सके मेरे लेक्चर को शेयर करिए ताकि जिनको ज़रूरत है उनको मिल जाए। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.